Welcome TechVideo Guru, मैं आपको आज विकास आपके अपने चैनल में एक बार फिर स्वागत करता हूं। तो स्टूडेंट, आज की जो क्लास है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है फिर से आपके लिए, क्योंकि मैं आपको कंटिन्यू m1 r5 की क्लासेस प्रोवाइड करा रहा हूं। और ये जो हमारी क्लास नंबर होगी मेरे अनुमान से क्लास नंबर सेवन होनी चाहिए, क्योंकि मैं आपको क्लासेस प्रोवाइड करा रहा हूं। मैं आपको दिखा देता हूं यहाँ से, ठीक है। तो करीबन वन मंथ हो गया इसको क्लास कराते कराते। तो पहली क्लास ये थी फोर्टी फोर आवर की, यानी कि करीब एक घंटे के आसपास। तो क्लास नंबर वन ये है, क्लास नंबर टू है यहाँ पे, और क्लास नंबर तीन है ये। क्लास नंबर तीन के बाद है हमारे पास ये है हमारी क्लास नंबर फोर, और ये है क्लास नंबर फाइव, ठीक है। तो अभी जो हमारा टॉपिक चल रहा है वो चल रहा था, यहाँ पे था आपका वर्ड, और यहाँ पे हमने एक्सेल। आज की जो क्लास होगी वो पावर पॉइंट यानी PPT के बेस्ड होगी, ठीक है। तो लगभग मैंने सारे टॉपिक आपके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ बनते हैं, जो आते हैं, वो मैंने इसमें कवर किए हुए हैं। तो करीबन आपकी छः वीडियो यहाँ पे आपकी हो चुकी हैं। तो ये क्लास नंबर सेवन आपकी होगी जो कि पावर पॉइंट के साथ होगी और कुछ नए टॉपिक्स होंगे। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। इससे आपको दो बेनिफिट होंगे, एक तो आपका सिलेबस कंप्लीट होगा जो कि जुलाई एग्जाम में आपको हेल्पफुल देगा, प्लस आपका प्रैक्टिकल भी आपका इसमें जाएगा, और साथ ही आपका 2021 जनवरी का जो पेपर हुआ है वो भी इसमें सॉल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। तो कंटिन्यू पूरी वीडियो देखें, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगी, गारंटी है मेरी। और टेलीग्राम ग्रुप अगर ज्वाइन नहीं किया तो बिल्कुल ज्वाइन कर लें। यहाँ पे आपको सारी वीडियो के शुरुआत से लिंक, पीडीएफ और इंपॉर्टेंट अपडेट्स यहाँ पे आपको प्रोवाइड की जाती हैं। ये आपके लिए ग्रुप है जो कि फ्री है। तो चलिए आज हम बात करेंगे जो कि आपका 2000, मैंने कहा था लास्ट वीडियो में आपको बताएंगे। तो ये है हमारे पास पेपर, और इसमें आज हम दो क्वेश्चन एक साथ कवर करेंगे, जिससे कि आपके सिलेबस में से दो टॉपिक आपके मेन मेन बड़े मेजर टॉपिक आपके कवर हो जाएंगे, ठीक है। तो एक क्वेश्चन आपका आया हुआ है पाँच नंबर का, यहाँ पे देखिए कहा गया है प्रैक्टिकल बेस है जो कि PPT बेस्ड है। Explain how how slide transaction is used in PPT, यानी कि पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में PPT का फुल फॉर्म होता है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन। तो इसमें अगर ओल्ड वाले बच्चों की बात करें तो वो एमएस ऑफिस में आपका पावर पॉइंट होता है, उस पर जाके वर्क कर सकते हैं। और यदि आपका आर फाइव syllabus है न्यू वाला, तो आप उसमें libre office इम्प्रेस करके नाम होता है उसका, इम्प्रेस, ठीक है। पावर पॉइंट की जगह इम्प्रेस है जो कि प्रेजेंटेशन के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, आप उसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपको दोनों में बता दूंगा किस प्रकार से करना है। तो एक क्वेश्चन तो हम ये आपका सॉल्व करेंगे जो कि पाँच नंबर का है, उससे आपका अच्छा टॉपिक कवर हो जाएगा, पूरा टॉपिक कवर हो जाएगा PPT का, ठीक है।
और एक टॉपिक है यहाँ पे, सॉरी ये नहीं, ये वाला क्वेश्चन नंबर, ये तीन नंबर का टॉपिक है, बहुत ही छोटा है लेकिन अच्छा टॉपिक है, विंडोज़ के चैप्टर का है आपका। How to manage disk partition on Windows using inbuilt disk management tool. तो हर एक सिस्टम में, विंडोज़ में, ऑपरेटिंग सिस्टम में एक डिस्क मैनेजमेंट टूल्स होता है, जिसके कारण से हम उसको डिस्क को पार्टीशन कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, डीफ्रेगमेंटेशन कर सकते हैं, क्लीन अप कर सकते हैं, कैश कर सकते हैं, तमाम चीज़ें आप कर सकते हैं। तो वो कैसे करेंगे आज हम इसमें आपको बताएंगे, और जिससे कि आपका यहाँ पे आठ नंबर का पूरा पूरा क्वेश्चन या दस नंबर आप कह सकते हैं, मान लीजिए पाँच नंबर ये और पाँच नंबर का ये, तो आपका दस नंबर का टॉपिक यहाँ से कवर हम करेंगे। और ये तो आएगा ही आएगा, क्योंकि एक क्वेश्चन वर्ड का, एक क्वेश्चन पावर पॉइंट का, एक क्वेश्चन एक्सेल का, ये तो आपको मिलने ही मिलने हैं। M one R five, M four, M four R, M one R four और एम वन आर फाइव के टॉपिक में, ठीक है। तो टॉपिक है आपका ये, सिलेबस में हम चल रहे हैं प्रेजेंटेशन, और ये जो आपका टॉपिक है PPT का क्वेश्चन, और जो आपका डिस्क मैनेजमेंट का क्वेश्चन पूछा गया है उसके लिए हम देखते हैं इसमें कौन सा टॉपिक होगा। तो फिलहाल यहाँ से तो नहीं है, इसमें आपको जो टॉपिक कवर होगा वो आएगा यहाँ पे, ठीक है। डिस्क में ये देखिए file management and folder management का ये टॉपिक है, ये इसमें आपको मिलेगा, यानी कि इंट्रोडक्शन टू ऑपरेटिंग सिस्टम का ये टॉपिक है। तो चलिए अब फटाफट हम इस दोनों को समझ लेते हैं कैसे इनको सॉल्व करना है। पहले क्वेश्चन नंबर वन पे चलते हैं, how to manage disk partition और विंडोज। तो इसको देखिए लिखने का तरीका क्या है, बहुत ही सिंपल सा तीन नंबर का क्वेश्चन है, आप इसको पाँच से छः लाइन में कवर कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमको जाना होगा कहाँ पे, अपने डेस्कटॉप पे जाना होगा, ठीक है। हम सबसे पहले डेस्कटॉप पे गए, यहाँ पे आपका माई कंप्यूटर होता है, इस पे हमको क्लिक करना होता है राइट क्लिक। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमको जाना है मैनेज पे, ठीक है। तो जैसे हम मैनेज पे जाएंगे आपके सामने पूरा एक मैनेजमेंट टूल्स खुल के आएगा, जिसमें कि आपकी सारी प्रॉपर्टीज़ और मेनू होती है, जो कंप्यूटर को मैनेजमेंट करने का पूरा एक प्रॉपर्टीज़ होती है इसमें, ठीक है। तमाम तरह की प्रॉपर्टीज़ इसमें यहाँ आपको मिलेंगी। तो मेजर प्रॉपर्टीज़ हैं जो हम लोग यूज़ करते हैं वो तीन ही प्रकार की होती हैं, एक सिस्टम के टूल्स होते हैं, एक स्टोरेज की सेटिंग्स होती है और एक सर्विस एंड एप्लीकेशन जो आपकी रनिंग में चल रही होती है। अगर इसको हम बंद कर दें तो देखिए तीन ही प्रकार की सेटिंग यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। इनके अंदर आते हैं तो देखिए सिस्टम टूल्स के अंदर टास्क शेड्यूल है, इवेंट व्यूअर है, शेयर्ड फोल्डर है, और देखें तो लोकल यूजर ग्रुप है, परफॉर्मेंस आपका दिखाएगा, डिवाइस मैनेजर है। तो एक में एक एक इम्पोर्टेंट चीज़ ये होता है जहाँ पे आपके सारे ड्राइवर्स जो होते हैं वो आपके एकत्रित होते हैं। तो कंप्यूटर के जितने भी ड्राइवर्स होते हैं आपके डिवाइस मैनेजर में होते हैं। अगर कोई एरर होती है तो यहाँ पे येलो कलर से दिखाता है। देखिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ, एक एरर यहाँ पे आपको हम शो कराते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पे येलो कलर का सिंबल आ रहा है, यानी कि ये जो ड्राइवर है ये समय स्टार्ट नहीं है। अगर इसकी हम प्रॉपर्टीज देखें जाके तो this driver can not start. इसके लिए आपको या तो इसको रीइंस्टॉल करना पड़ेगा या इसको अपडेट करना पड़ेगा, तब ये आपका स्टार्ट होगा। बाकी जो सारे सॉफ्टवेयर हैं आपके हैं, देखिए यहाँ पे जो भी चीज़ हम प्लग इन करते हैं, जैसे कि कंप्यूटर का सॉफ्ट आपका ड्राइवर है, ठीक है, आपका हार्ड डिस्क का ड्राइवर यहाँ पे लगा हुआ है, सारे ये आपके मॉनिटर के अंदर अटैच होते हैं, उनके ड्राइवर यहाँ पर डिस्प्ले में आपको शो होते हैं, ठीक है। तो आपका कीबोर्ड का भी आपका ड्राइवर, सभी का आपका यूएसबी आप लगाते हैं, पेन ड्राइव उसका ड्राइवर है, आपका इंटरनेट का ड्राइवर है, तो सभी यहाँ पे लगभग ड्राइवर यहाँ पे हैं वो आपके एक्टिवेट हैं, ठीक है। तो अभी हम इस पर बात नहीं करें, हमको बात करनी है जो क्वेश्चन आपका पूछा गया है वो है डिस्क मैनेजमेंट टूल्स के बारे में। तो डिस्क मैनेजमेंट टूल्स के लिए हमको जाना पड़ेगा। तो डिस्क आपकी किसमें आती है, स्टोरेज डिवाइसेस के अंतर्गत। तो ये देखिए यहाँ पे आपको मिला है स्टोरेज का ऑप्शन, इसमें देखिए यहाँ पे ऑप्शन मिला है डिस्क मैनेजमेंट, ठीक है, इसमें हमको जाना है। देखिए डिस्क मैनेजमेंट करने के दो तरीके होते हैं। ये आपका जो तरीका है ये आपका आफ्टर फॉर्मेटिंग के बाद हम करते हैं, यानी कि आपने कंप्यूटर जब परचेस किया, ये आपका पुराना भी है, आपका स्लो चल रहा है, आपने अपनी हार्ड डिस्क को क्या किया, फॉर्मेट कर दिया, ठीक है। या तो आप फॉर्मेट करने के दौरान, बूटिंग के दौरान, जब हम बूटिंग करते हैं, किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम को चढ़ाते हैं, लोड करते हैं, उस दौरान आप अपने हार्ड डिस्क को मैनेजमेंट कर सकते हैं। वहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है फॉर्मेट करने का, पार्टीशन करने का, श्रिंक करने का, सभी तरह के ऑप्शंस आपको मिलते हैं। न्यू और न्यू ड्राइव्स बनाने का, वो सारे ऑप्शन आपको मिलते हैं, ठीक है। तो एक तरीका आपको ये हो गया जिसको कि हम ऑफ बूट के रूप में कहेंगे। उसके बाद ऑन बूट जो हमारे पास है, जो कि डिस्क मैनेजमेंट का एक टूल्स होता है, आफ्टर फॉर्मेटिंग के बाद अगर आपको पार्टीशन करनी है तो वो भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक वॉल्यूम ओपन होगी, विंडो ओपन होगी, जितने भी आपके में हार्ड डिस्क लगी होंगी वो सारे आपके नाम के साथ यहाँ पे शो होगा, ठीक है। उनकी हेल्थ वगैरह सब कुछ यहाँ पे आपको एक्टिवेट दिखाई देगी, कितना ओवर हीट है, कितनी फॉल्ट टॉलरेंस है, कितनी फ्री स्पेस है और कितना परसेंट फ्री है, कितना जीबी फ्री है और कितनी कैपेसिटी है उस हार्ड डिस्क की, वो यहाँ पे शो करता है, ठीक है। तो हमारे जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो सी ड्राइव में है, और तो देखिए उसके आगे तमाम चीज़ें आपको लिख के आ रही होंगी। जो भी आपकी हार्ड डिस्क होती है जिसमें कि आप विंडोज़ इंस्टॉल करते हैं, उसके सामने देखिए इस प्रकार का मैसेज आएगा आपको, स्टेटस में हेल्थी है, system boot page file active cram primary partition, इस प्रकार से आपका पूरा लिख के आएगा। तो आप समझ जाए कि हाँ ये आपकी लोकल ड्राइव है, ठीक है। अब नीचे आते हैं, देखिए इसमें क्या क्या होता है। यहाँ पे अन, यहाँ पे देखिए कुछ सिंबल्स होते हैं, इसको पूरा समझ ले, मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको लिखना हो तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। अनएलोकेटेड, ठीक है, जो कि कोई एलोकेटेड नहीं है, आपने उसका कोई नाम नहीं दिया। प्राइमरी पार्टीशन है वो आपके ब्लू कलर से है, एक्सटेंडेड पार्टीशन है वो आपके ग्रीन कलर से है, फ्री पार्टीशन भी आपके ग्रीन कलर से है और लॉजिकल ड्राइव्स है वो आपकी ब्लू कलर से है।
ठीक है, तो ये सारे पार्टीशन के कुछ फॉर्मेट होते हैं जो अलग अलग कलर के अनुसार आप उसको पहचान सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ हमको क्या कहा जा रहा है कि हमको इसको मैनेजमेंट करना है, यानी कि हमको मैनेजमेंट करने का मतलब है या तो इसको फॉर्मेट करना है या फिर हमको इसको पार्टीशन करना है या कुछ भी करना है। तो मान लीजिए हमने एक ड्राइव को सिलेक्ट किया, ड्राइव नंबर ई, ठीक है, इसकी जो हेल्थ है वो यहाँ पे टेंथ जी बी है। अब हम इस पर हम राइट क्लिक करेंगे, देखिए इसमें क्या क्या ऑप्शन मिलते हैं। अगर पहला ऑप्शन मिलता है इसमें ओपन, अगर इस पर ओपन पर क्लिक करेंगे तो ये ड्राइव आपकी यहीं से ओपन हो जाएगी, यहाँ से आप जाके ओपन कर सकते हैं। ठीक है, दूसरा ऑप्शन देखते हैं, लिखा लिखा है एक्सप्लोर, एक्सप्लोर पे भी क्लिक करेंगे तो सेम वही ऑप्शन है, उस ड्राइव पे हमको वो ले जाएगा। ठीक है, तीसरा है make partition as a active. अगर आप इसको एक्टिव पार्टीशन बनाना चाहते हैं, देखिए एक्टिव तो है ही है, ठीक है, यहाँ पे only mark partition content function operating system, और इसको आप एक्टिव ना करें क्योंकि फिर आपका जो है स्टॉप हो जाएगा। ठीक है, तो इसको आप नो ही करें, ये आपकी ज़रूरत की नहीं है। हमको जो काम करना होता है बेसिकली इसमें दो काम हम लोग करते हैं, या तो इसका लेटर चेंज करेंगे या फिर इसको श्रिंक करेंगे या फिर डिलीट करेंगे। ठीक है, तो श्रिंक और फॉर्मेट पे ही हम लोग बेसिकली, या फिर चेंज लेटर, यानी कि इसका जो ई है लेटर, अभी हम चाहते हैं कि इसका लेटर चेंज करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप जाएंगे, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ चेंज पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जो भी लेटर देना चाहते हैं अल्फ़ाबेट अपनी ड्राइव का, वो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, बिना फॉर्मेट करे आप चेंज करना चाह चेंज कर सकते हैं। ठीक है, दूसरा होता है श्रिंक। मान लीजिए दस जी बी की आपकी ये पार्टीशन है, आप चाहते हैं कि इसके दो पार्टीशन और हो जाए, यानी कि एक पाँच जी बी का एक पाँच जी बी का, उसके लिए हम लोगों को क्या करना होता है, यहाँ पे ऑप्शन होता है श्रिंक वॉल्यूम का, इस पर हम जैसे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आपसे जितनी भी जी बी खाली होगी उसमें देखिए जितनी भी आपको पार्टीशन करनी है उसमें, जैसे कि मान लीजिए हमको पार्टीशन करनी है दस जी बी की, ठीक है, तो दस जी बी की मान लीजिए आपकी हार्ड डिस्क है और हमको पाँच पाँच करनी है, तो इसमें हमको एक हज़ार चौबीस से मल्टीप्लाई करना होता है, एक हज़ार चौबीस इंटू फिफ्टी कर देंगे तो इसमें जो भी आएगा आपका पाँच जी बी के बराबर आपकी मेमोरी आ जाएगी। ठीक है, तो वही यहाँ पे आप लिख देंगे, यहाँ पे आपको बढ़ाना पड़ेगा जो भी श्रिंक करनी है। देखिए अभी तो हम इसमें मेमोरी स्पेस है नहीं, पूरी भरी हुई है, बाकी आपको जब यहाँ पे लिख देंगे उसके अनुसार वो आपकी कैलकुलेट हो जाएगी। और श्रिंक पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपकी पार्टीशन है जब वो श्रिंक हो जाएगी, यानी कि फिफ्टी फिफ्टी डिवाइड हो जाएगी, दस से पाँच पाँच में हो जाएगी। ठीक है, तो यही इस क्वेश्चन में आपका बेसिकली कहा गया है, how to manage disk partition Windows using inbuilt disk management tool. तो ये आपका इनबिल्ट है डिस्क मैनेजमेंट टूल। डिलीट करना है तो यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं, फॉर्मेट करना है तो यहाँ पे फॉर्मेट का ऑप्शन है, इसकी प्रॉपर्टीज देखना चाहते हैं तो यहाँ पे इसकी हेल्थ प्रॉपर्टीज दिखा देगा कितनी कैपेसिटी इसकी खाली है। टूल्स में जाएंगे तो देखिए टूल्स में और क्या क्या ऑप्शन मिलते हैं। इसमें आपको पहला ऑप्शन मिल जाता है एरर चेकिंग का, यानी कि इस ड्राइव में अगर कोई एरर है, this option will check the drive's error, यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो आपका जितनी भी एरर्स होंगी, जंक्स फाइल्स होंगी, वो सारी आपको दिखा देगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है defragmentation, this option will defragment file on drive. तो यहाँ पे आपका जो भी एरर्स होती हैं फाइल्स में उनको एनालाइज कर देता है, डीफ्रेगमेंटेशन कर देता है, वो देखिए यहाँ पे एनालाइजिंग यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। स्टॉप कर देंगे तो स्टॉप हो जाएगी, हमको बेसिकली ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारा जो सिस्टम है अप टू डेट है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखिए बैकअप का ऑप्शन मिलता है। हार्डवेयर में जाएंगे तो आपका हार्डवेयर दिखा देगा कि आपकी ड्राइव कहाँ पे इंस्टॉल है। शेयरिंग करना चाहते हैं तो इंटरनेट के थ्रू शेयरिंग कर सकते हैं यहाँ से जाके। इसकी सिक्योरिटी आप चेंज करना चाहते हैं कि आप चाहते हैं कि ये, ये जो ड्राइव है और कोई ना ओपन कर पाए तो आप क्या क्या परमिशन देना चाहते हैं, यानी मॉडिफाई, रीड, राइट, यहाँ से आप सारी चेंजमेंट कर सकते हैं। एडवांस में चले जाएंगे तो यहाँ पे सेम वही ऑप्शन मिल जाएगा परमिशन का कि आप कौन कौन सी परमिशन अलाउ करना चाहते हैं आप इसमें इसके लिए, ठीक है। तो यही बेसिकली इसमें आपको ऑप्शन जो है देखने को मिलते हैं डिस्क मैनेजमेंट टूल्स के अंतर्गत। बेसिकली हम लोग यहाँ पे जाके दो ही सेटिंग्स करते हैं, या तो हम लोग पार्टीशन करते हैं, यानी कि कोई 100 जीबी की आपकी ड्राइव है उसको हम 50-50 करना चाहते हैं तो हमने उसको 50-50 कर सकते हैं, उसका लेटर चेंज कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं और फॉर्मेट कर सकते हैं। प्रोसेस मैंने तरीका आपको बता दिया, किसी पे भी आप राइट क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको श्रिंक का ऑप्शन मिलेगा, वो उसकी वॉल्यूम को कैलकुलेट करेगा, जिसको भी आपको कैलकुलेट करना है उसको 1024 से मल्टीप्लाई करके उतनी एमबी आपकी पार्टीशन <clears throat> जीबी आपकी पार्टीशन बन जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आशा करते हैं अब आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल सा तीन नंबर का क्वेश्चन था, सिंपल सा आपको लिख देना था कि सबसे पहले हम अगर हिंदी में लिख रहे हैं या इंग्लिश में लिख रहे हैं तो स्टेप बाय स्टेप पॉइंट वन लिखें। स्टेप वन, सबसे पहले आपको जाना है माई कंप्यूटर पे, वहाँ पर राइट क्लिक करके आपको प्रॉपर्टीज पे जाना है। उसके बाद हमको जाना है डिस्क मैनेजमेंट स्टोरेज वाले फोल्डर में, स्टोरेज में जाना है डिस्क मैनेजमेंट पे। उसके बाद हमको एक ड्राइव को सेलेक्ट करना है, वहाँ पे राइट क्लिक करना है। अगर हमको फॉर्मेट करना है तो हम फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे, उसका लेटर चेंज करना है तो लेटर चेंज लेटर पैथ पे सेलेक्ट करेंगे, या फिर अगर हमको उसके वॉल्यूम को श्रिंक करना है यानी कि पार्टीशन करना है, उसको डिवाइड करना है तो श्रिंक वॉल्यूम का ऑप्शन सेलेक्ट करके 1024 से मल्टीप्लाई करके उतनी पार्टीशन हम वहाँ पे श्रिंक कर देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका आंसर आपको देना था। आपको इसी में से तीन नंबर आराम से मिल जाएंगे। इसी को हिंदी या इंग्लिश में point wise step by step आपको लिखना था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका कवर हो गया और ये क्वेश्चन मैनेजमेंट टूल्स का है, इंपॉर्टेंट है, ये हर बार आपका आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर अब हम चलते हैं, जो कि हमारा इसी टॉप, ये आपका था विंडोज़ का टॉपिक। अब इसी में आते हैं libreOffice इम्प्रेस पे। इसमें आपसे बोला जा रहा है explain how slide transition in use, यानी कि ट्रांजिशन को यूज किस प्रकार से करते हैं। तो ये आपको बहुत ही सिंपल था, आप ये आपसे जानना चाहते हैं आप कैसे यूज़ करते हैं, तो इसमें आप कुछ भी लिख सकते थे कैसे उसको यूज़ किया जाता है। सबसे पहले आपको ओपन करना होता है, ओपन करने के लिए यहाँ पे आप लिखते हैं पावर पी एन टी, ठीक है। तो पावर पी एन टी लिखते हैं तो यहाँ से आपका ओपन हो जाता है आपका माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट। उसका ओवरव्यू कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे आपकी स्लाइड्स होती हैं जिनको कि हम ऐड कर सकते हैं यहाँ पे क्लिक करके, ठीक है। और यहाँ पे आपको वर्क स्पेस मिलता है जिसमें कि आपका टाइटल्स होते हैं और सब टाइटल्स होते हैं। इनको, इनका भी लेआउट होता है कुछ इस प्रकार से। आप जाके आपको किस प्रकार का लेआउट लेना है, यानी कि टाइटल और कंटेंट लेना है या फिर सेक्शन होल्डर लेना है, ओनली टाइटल लेना है या टू सेक्शन लेना है या कंपैरिजन या टाइटल या ब्लैंक लेना है, तो सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलते हैं। ठीक है, सिंपल सा एक एक चीज़ हम समझते चलेंगे। इसको ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, मैं सिर्फ शॉर्ट में बता दे रहा हूँ किस प्रकार से वर्क करता है और कैसे आप इसमें काम कर सकते हैं। तो ये है आपका पावर पॉइंट। ठीक है, इसी प्रकार से अगर libreOffice इम्प्रेस की बात करें तो उसको भी हम आपको दिखा देते हैं किस प्रकार से उसका ओवरव्यू दिखता है यहाँ पे। तो हम चलते हैं libreOffice इम्प्रेस पे, दोनों ही सॉफ्टवेयर को हम आपको कंपेयर करके बता देते हैं। दोनों पे ही आप ईजिली काम कर सकते हैं, पाँच नंबर आप वहाँ से निकाल सकते हैं। तो ये ओवरव्यू है आपका libreOffice इम्प्रेस का। तो कोई ज़्यादा डिफरेंट नहीं है, देख सकते हैं इसमें आपको लेआउट का ऑप्शन, इसमें आपको राइट साइड में सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि मास्टर पेजेस आपको लगाने हैं, ठीक है, और साथ ही आपको मिल जाता है लेआउट का ऑप्शन, टेबल डिजाइन करनी है या कस्टम एनिमेशन या स्लाइड ट्रांजिशन। इसमें आपको सिर्फ राइट में ही आपको ऑप्शन दे देता है और इसमें आपको सारे ऑप्शन यहाँ पर नहीं मिलते हैं। इसके लिए हमको जाना पड़ता है इन मेन्यूज़ में। इंसर्ट आपको कुछ कराना है, डिजाइन लेनी है तो यहाँ पे जाना पड़ेगा, ठीक है, इस प्रकार से डिजाइन लगेगी। एनिमेशन के लिए यहाँ पे जाना पड़ेगा, कस्टम एनिमेशन के लिए यहाँ पे जाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें यहाँ पे मेनू आपको स्लाइड के अनुसार दिखाई देते हैं और इसमें आपको सारे ऑप्शन राइट साइड में दिख जाते हैं, क्योंकि इसमें मेनू आपके ड्रॉप डाउन मेनू है, ठीक है। तो सिंपल सा है, कोई दिक्कत नहीं। सेम इसी में आपको न्यू स्लाइड वगैरह ऐड करनी है तो यहाँ पर जाके हम न्यू स्लाइड को ऐड करते जाएंगे, जितनी ज़्यादा चाहेंगे उतनी हम स्लाइड ऐड कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से हम स्लाइड ऐड करते हैं। अगर हम चाहते हैं सभी स्लाइड में कलर देना तो सिंपल सा तरीका है, हम गए मास्टर पेज पे और हमने किसी भी एक को सिलेक्ट कर लिया तो ये सभी पेज में आपकी अप्लाई हो जाती है, ठीक है। इस प्रकार से आप देखेंगे ये अप्लाई हो जाएगी, ठीक। सेम इसमें आपका होता है, इसमें भी हम जाके न्यू स्लाइड पे क्लिक करेंगे, यहाँ से हम जितनी चाहे उतनी स्लाइड, इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल एम, जो कि डुप्लीकेट स्लाइड होती है, और इसमें हमको डिज़ाइन देनी है तो यहाँ से हम जाके कोई भी एक डिज़ाइन को सिलेक्ट कर पाएंगे, तो ये सभी में आपकी अप्लाई हो जाएगी, जिसको कि मास्टर स्लाइड भी हम कहते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से सभी में आपकी देखिए डिज़ाइन लग गई। और इसी में हम चाहते हैं इसका लेआउट चेंज करना, तो मान लीजिए टाइटल देना चाहते हैं तो इसमें हमने टाइटल दे दिया। इसमें भी आप चाहते हैं कोई अलग प्रकार का टाइटल विद कंटेंट के साथ, तो यहाँ पर हमने टू विद कंटेंट डाल दिया, ठीक है। और इसकी डुप्लीकेट चाहते हैं या इसकी डुप्लीकेट चाहते हैं, किसी भी चीज़ की डुप्लीकेट चाहते हैं, वो आप इसकी डुप्लीकेट भी कर सकते हैं। तो इस पर क्लिक करेंगे डुप्लीकेट स्लाइड, तो इसी की आप देखिए दो स्लाइडें हो गई। इसकी डुप्लीकेट चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके डुप्लीकेट कर सकते हैं, ठीक है। तो सिंपल सा है। अब मैं आपको कुछ स्लाइडें बता देता हूँ, कुछ इसके कस्टम एनिमेशन बता देता हूँ। मान लीजिए हमने लिखा well welcome to मान लीजिए हमने ये लिखा इस प्रकार से, ठीक है। इसी को आपको एनिमेट करना है या जो भी आप करना चाहते हैं तो आप इसको अच्छा कर सकते हैं इस प्रकार से। फॉर्मेट पे चले जाएं और यहाँ से इसका कलर बैकग्राउंड चेंज कर लें, इसको वाइट कर लें, ठीक है। इस प्रकार से आप इसको बना सकते हैं। अगर आप चाहते हैं सिंगल सिंगल पूरे में सभी में इसमें आप चाहते हैं सिंगल सिंगल वर्ड पे एनिमेशन, तो वो भी आप कर सकते हैं, या अलग अलग चाहते हैं तो अलग अलग कर सकते हैं, या पूरे पे चाहते हैं तो इसको पूरे को आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा यहाँ से और आपको जाना पड़ेगा एनिमेशन पे <clears throat> और कस्टम एनिमेशन सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से हम, ठीक है। और यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलेगा ऐड इफेक्ट का। अब यहाँ पे एंट्रेंस में आपको कैसा देना है, हम मोर इफेक्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम देखेंगे एक एक पे क्लिक करके ये किस प्रकार से हमको दिखाई देगा। इसकी स्पीड फास्ट है तो उसकी स्पीड हम स्लो कर लेंगे, वैसे आपको ये दिखाई देगा, ठीक है। तो इसको हम अभी स्लो कर लेते हैं और इसको प्ले करते हैं तो देखिए कुछ इस प्रकार से हमको ये शो होगा। उसी प्रकार से यहाँ पे मान लीजिए हमारी क्लासेस चलती हैं तो हम पहले डाल देते हैं यहाँ पे ओ लेवल की क्लासेस, ठीक है। नीचे आते हैं तो हम डाल देते हैं ए लेवल, ठीक है। उसके बाद है ट्रिपल सी, ई सी सी और उसके बाद हमारे पास है मान लीजिए U P P S C, U P P C L, ठीक है, और आपके I T I, Copa और हमारी एक्स और हमारी कह सकते हैं B C A, M C A और आपकी D C A, P G D C A. मान लीजिए ये क्लासेस हमारी चलती हैं। अब हम चाहते हैं कि ये सभी जो हमारी रन होके आए एक एक के बाद एक एक यहाँ पे शो हो, तो हम एक एक को सिलेक्ट करेंगे इस प्रकार से और यहाँ पे मोर इफेक्ट पे क्लिक करेंगे। जैसा आप चाहते हैं वैसा आप इस पे इफेक्ट दे सकते हैं, ठीक है। चाहे तो इस प्रकार का दे दें, चाहे फ्लाई का दे दें, किसी प्रकार का भी आप दे सकते हैं, या सीधे आप रैंडम के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो रैंडम का ऑप्शन होता है, तो एक एक को आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे जाकर इंटेंस पे क्लिक करके हम क्लिक कर देंगे रैंडम पे, तो अभी आप देखिएगा कितना बढ़िया इफेक्ट तैयार होगा, ठीक है। तो यही आपको बेसिकली करना था इसमें। अभी हम सब में रैंडम इफेक्ट डाल देते हैं। तो देखिए जितने भी इफेक्ट डालते जाएंगे तो नीचे बगल में इसके स्लाइड के नंबर भी आ जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। अभी आपकी स्लाइडें इसमें लग गई है, यानी कि सिक्स आपके ट्रांजेक्शन लग गए हैं। हम रैंडम इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि हर बार ये ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा कोई भी डिजाइन में, ठीक है। तो हमने ये इसमें इफेक्ट डाल दिए। अब इसका कलर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे चले जाएं और इसका फॉर्मेट आप चेंज कर सकते हैं जैसे अभी चाहें वैसा। इस प्रकार से आप इसको कर सकते हैं। इसको हमने सेलेक्ट किया कंट्रोल ऑल और इसको हमने थोड़ा बोल्ड कर दिया इस प्रकार से, ठीक है। बाकी आपके ऊपर है, आप इसको बीच में करना चाहते हैं या साइड में करना चाहते हैं। इसमें आप नंबरिंग करना चाहते हैं तो इसमें आप जाके यहाँ पे आपको नंबर का ऑप्शन भी मिलता है, यहाँ से आप इसकी नंबरिंग भी कर पाएंगे, ठीक है।
तो ये हो गया। अब इसको रन करा के देखते हैं और इनका इफेक्ट आप देख लें, फास्ट है कि स्लो है वो आपको कहाँ मिलेगा। हाँ, तो यहाँ पे लगभग आपके सब स्लो हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम इसको रन कराते हैं। तो अभी हम इस पे रन कराने के लिए आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, या तो आप यहाँ पर रन करा सकते हैं या फिर स्लाइड स्लो पे जाएंगे और फ्रॉम the beginning पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ये इस प्रकार से आ जाएगा आपका। तो अभी एक एक को हम रन करेंगे, जैसे हम माउस से क्लिक करते जाएंगे या किसी भी बटन से आप क्लिक करेंगे तो आपका ऑटोमेटिकली आएगा, ठीक है। तो अब आप देखेंगे यहाँ पे सारे रैंडमली आपके ब्लिंक करते जाएंगे, एक एक आपके सब्जेक्ट हैं वो यहाँ पे रन हो जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आपकी स्लाइड पूरी बनाई जाती है। इसी में अगर हम चाहते हैं कोई इमेज डालना तो इसी में आप यहाँ पे जैसे कि मान लीजिए हम अपना लोगो लगाना चाहें तो यहाँ पे अपना, तो मान लीजिए हम डाल देते हैं कोई नाइलेट का लोगो, तो ये लोगो यहाँ पे आपको अभी देखिए आ जाएगा। हम चाहते हैं कि अपना चैनल का लोगो भी आ जाए, हाँ तो ये है लोगो। तो दो लोगो हमने इसमें ऐड किए हैं अभी आपके सामने। तो हम चाहते हैं एक बार क्लिक में ये आए आपका, तो इसमें आप कोई भी दे सकते हैं, ठीक है। तो कैसा भी इफेक्ट हो आप दे सकते हैं, इसमें कोई वो नहीं है, ठीक है। रैंडम हम डाल देते हैं, ज़्यादा बेस्ट रहेगा। और इसमें भी हम डाल देते हैं कोई रैंडम इफेक्ट, ठीक है। तो अब हम इसको जब रन कराएंगे, यहाँ पे जाके स्लाइड स्लो पे फ्रॉम बिगनिंग, और तो ये देखिए कुछ इस प्रकार से, ठीक है। तो इस प्रकार से आप कोई भी स्लाइड्स को बना सकते हैं। तो आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। और कुछ इसमें ज़्यादा खास नहीं है और तमाम ऑप्शन दिए गए हैं, इसको किस प्रकार से सेव करना है या एनिमेट करना है, या सभी में स्लाइड में आपको ट्रांजेक्शन डालने हैं तो आप यहाँ से पूरे स्लाइड के भी ट्रांजेक्शन एक साथ डाल पाएंगे, ठीक है। और डिज़ाइन है आपको मैंने बता दी। इंसर्ट में जाएंगे तो इंसर्ट में तमाम ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि आपको पिक्चर ऐड करनी है या इसी में आपको मान लीजिए टेबल ऐड करनी है तो यहीं पे देखिए टेबल ऐड करने का ऑप्शन मिलता है, कितने रो और कॉलम के साथ आपको टेबल ऐड करनी है। तो इस प्रकार से आप टेबल भी इसमें ऐड करके इनको भी एनिमेट हम कर सकते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए आप हमारा कोई डेट स्कीम है, डेट चार्ट जुलाई एग्जाम, इस प्रकार से, तो आप यहाँ पे डेट चार्ट भी बना सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा है, इसको भी आप एनिमेट कर सकते हैं एक एक करके। और इसी में और ऑप्शन मिलते हैं, क्लिप आर्ट अगर आपको ऐड करनी है, कोई इमेज लेना है तो यहाँ से आप जाके कोई इमेज भी ले पाएंगे बहुत ही आसानी से। जो इसमें अवेलेबल होंगे वो आपको मिल जाएंगे, जो अवेलेबल नहीं होंगे वो आपको फिर डाउनलोड करने पड़ सकते हैं, ठीक है।
तो इस प्रकार से यहाँ से आपको इमेज वगैरह मिल जाते हैं। तो बहुत ही अच्छे टूल्स हैं, इजी टूल्स हैं, आप आसानी से इसको यूज़ कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे हमने लगा दिया एग्जाम शेड्यूल आपका IT tools का है, तो यहाँ पे आप डाल दीजिए M one R five, M two R five, M three R five और आपका एम फोर आर फाइव। इस प्रकार से आप इसको डिजाइन कर सकते हैं। उसी प्रकार से चार्ट ऐड करना चाहते हैं, कोई ग्राफ है तो आप ग्राफ भी यहाँ पे आसानी से इसको ले सकते हैं। बेसिकली ग्राफ का यूज़ इसमें होता नहीं, लेकिन आप कभी कभार ज़रूरत पड़ जाती है, कोई हमको स्लाइड बनानी होती है, वहाँ पे हमको परसेंटेज एवरेज दिखाने होते हैं, स्टूडेंट होते हैं, मार्कशीट होते हैं। देखिए ऑटोमेटिकली आपका चला गया एक्सेल पे, ठीक है। तो ये एक्सेल पे हर बार जाएगा जब आप कोई भी चार्ट पे काम करेंगे, क्योंकि ये उसके साथ ही आपका काम करेगा, ठीक है। उसके बाद है हमारा डिजाइन, मैंने आपको बता दिया। एनिमेशन में आपका कस्टम एनिमेशन, दो ही प्रकार के एनिमेशन होते हैं। कोई ऑडियो डालना चाहते हैं तो यहाँ से ऑडियो भी डाल सकते हैं। स्लाइड ट्रांजिशन में या तो कस्टम व्यू होता है, यानी कि जिस स्लाइड पे आप वर्क कर रहे हैं खाली उसी का स्लाइड देखना चाहते हैं, या करंट स्लाइड पे आप देखना चाहते हैं, या किसी मान लीजिए आपकी सौ स्लाइड बनी है, आपको सभी रन नहीं करानी है, आपको पचास नंबर की करानी है, तो यहाँ पे कस्टम पे जाके उस नंबर पे आप कस्टम स्लाइड को ऐड करा सकते हैं। देखिए स्लाइड नंबर वन जिस पे भी आप चाहते हैं ऐड करा देंगे तो इस प्रकार से वो आपकी शो हो जाएगी, ठीक है, इस प्रकार। तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर जो कि था explain how slide transition PPT is working. सभी चीज़ मैंने आपको इसमें एक्सप्लेन कर दी। पाँच नंबर का आपका टॉपिक कवर हो गया। सेम इसी में इसी प्रकार से इसमें भी सेम प्रोसेस होता है, ठीक है। इसमें भी आप वही चीज़ें करेंगे जैसे हम उसमें कर रहे थे। इसमें हमको जो भी इफेक्ट वगैरह डालने हैं हमको उसमें क्लिक करना होता है और यहाँ पे जाके कस्टम एनिमेशन पे ऐड इफेक्ट पे क्लिक करके यहाँ पे हम उसको इफेक्ट को ऐड कर देते हैं, तो आपका जो इफेक्ट है वो ऐड हो जाता है और यहाँ पे प्ले हो जाता है, ठीक है। तो यही है, सिंपल सा है, दोनों को आप यूज़ करें। और ये आपका ज़्यादा इजी होता है क्योंकि आपको इसमें सारे ऑप्शन बगल में ही देखने को मिल जाते हैं। इस प्रकार से इसमें भी आप टेबल ऐड कर सकते हैं, लेआउट जिस प्रकार का चाहते हैं उस प्रकार का लेआउट ऐड कर सकते हैं। कस्टम एनिमेशन है, स्लाइड ट्रांजिशन है, जैसे भी आप डाउन करना चाहते हैं पूरी स्लाइड को आप रन कर सकते हैं, ठीक है। और भी तमाम ऑप्शन है यहाँ पे, सेव वगैरह आपको मिल जाते हैं, इमेज ऐड करने हैं, यहाँ पे सारे ऑप्शन आपको दिए गए हैं, कोई ज़्यादा कठिन नहीं है। सारे शेप वगैरह, रेक्टेंगल वगैरह सब आपको यहीं पे बाय डिफ़ॉल्ट ऊपर ही आपको मिल जाता है। तो इसमें और अच्छा ऑप्शन यहाँ पे टेक्स्ट है, यहाँ से आप टेक्स्ट लगा सकते हैं। तो आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा ये भी क्वेश्चन। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कर दें और कंटिन्यू बने रहें। आपको इसी तरह से सारे क्वेश्चन, सारे एग्जाम के जितने भी हैं M one, M two, M three सभी के जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे प्रैक्टिकल बेस, उनको हम सॉल्व करा देंगे। तो thank you for watching.